मित्रों, वेदों और पुराणों में गिलहरी को भाग्य बदलने वाली बताया गया है। मित्रों, अगर आपके घर पर या फिर आसपास कहीं भी गिलहरी आती है तो उसे केवल एक चीज़ खिला दो, आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपके हाथों की लकीरें बदल जाएगी और देखते ही देखते आप मालामाल बन जाएंगे। आइए इस छोटे से वीडियो के माध्यम से मैं आपको अद्भुत चमत्कारी टोटका बताने वाला हूँ। आपको करना क्या है, पाँच किलोग्राम अनाज लेना है। पाँच किलो आप अनाज ले सकते हैं, उसके अंदर गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा जो भी हो सबका आपको मिक्स करके अनाज बना लेना है। इस अनाज को भगवान के मंदिर के अंदर रखना है, जहाँ पर आपके भगवान विराजमान है घर में, वहाँ पर मंदिर के अंदर इसको रखना है। एक मंत्र का जाप करना है, सच्चे मन से हाथ जोड़िए और एक मंत्र का जाप कीजिए, ओम ह्रीं क्लीं माता महालक्ष्मी धन देही देही नमः स्वाहा। इस मंत्र का आपको इक्यावन बार जाप करना है। और जो अभिमंत्रित किया हुआ अनाज है वो कोई साधारण अनाज नहीं है, वो जितनी भी गिलहरियों के, जितने भी पक्षियों के पेट में जाएगा उतनी ही आपकी समृद्धि बढ़ेगी। उस अनाज को ले जाकर आपको गिलहरी को खिला देना है। जिन जिन पक्षियों के पेट में, जिन जिन गिलहरियों के पेट में अनाज जाता जाएगा, आपके घर के अंदर धन प्राप्ति के मार्ग खुलते जाएंगे। आपका घर पे जो कर्जा है वो खत्म होता जाएगा। आपका जो ग्रह कलेश चल रहा है वो साफ होता जाएगा। आपके पैसों में, आपके पर्स के अंदर, आपकी तिजोरी में पैसे टिकने लग जाएंगे। मित्रों, अद्भुत चमत्कारी मंत्र एक बार उपयोग कीजिए और लाभ लीजिए।